हेलो फ्रेंज अफसर आपने देखा होगा या फिर अगर आप मा बनी है अभी अभी तो आपको अपने बच्चे को लेकर काफी ज्यादा एहतियात का ध्यान रखना पड़ता होगा उसे क्या खिलाना है क्या पिलाना है किस तरीकी की कपड़े पहनाने है कितनी ठंड में रखना है कितनी गर्मी में रखना है बच्चे को किस समय पर नहलाना है ये सारी चीजे आपके माइड में 24 गंटे चलती रहती हैं लेकिन जब भी बात आती है बच्चे को नहलाने की तो सर माओं को ऐसा लगता है कि मार्केट में मिलने वाला बेवी सोफी बच्चों के लिए बेस्ट और आखरी ऑप्शन है जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है आपने कार्बनिक साबुन के बारे में सुना होगा आईए जानते हैं कि नजार शिशू के लिए या फिर छोटे बच्चो के लिए कार्बनिक साबुन किस तरीके से लाबदायक है टेप नमबर वन कार्बनिक साबुन के बहुत सारे फायदे होते हैं यह सेंसिटिव स्किन को काफी ज्यादा सूट करता है प्रकर्तिक चीजों से बना होता है इसे लिए बच्चों की नाज़ुक तवचा के उपर इ इसे लिए अगर उनका यूज बच्चों की तवचा पर किया जाए तो वो रैशिस नहीं देते हैं और बच्चे की तवचा को अंदर से पोशित करते हैं. इप नमबर थ्री, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी हम साबुन का प्रयोग करते हैं तो अक्सर ऐसा कहा जाता है कि बच्चे को नहलाते समय साबुन का हलका सा भी टुकड़ा बच्चे के मुँ में नहीं जाना चाहिए. कार्बरिक साबुन के साथ ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि ये प्रकरतिक तरीके से बना हुआ है इसलिए अगर गलती से भी बच्चे के मुँ के अंदर छोटा सा भी टुकड़ा इस साबुन का चला जाता है तो उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है. हाला कि आपको बिल्कुल भी एज़ा चेक करने की जरुवत नहीं है और ये बच्चों की सूखी तचा पर काफी अच्छे तरीके से सूट करता है. टिप नमबर फोर, कई बच्चों की तचा काफी ज्यादा सेंसिटिव होती है जिसकी वज़े से अगर हम किसी भी प्रकार का कोई साबुन या फिर कोई अन्य चीज बच्चों की तच्चा पर लगाते हैं तो उसकी वज़े से रैशिस पढ़ने शुरू हो जाते हैं. अगर आप कार्बिनिक साबुन का इस्तेमाल करेंगे तो उसकी वज़े से बच्चों की तच्चा के रैशिस आसानी से खत्म हो जाएंगे. तो दोस्तों अब से आप अपने बच्चों को नहलाने के लिए कार्बिनिक साबुन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं. इस वीडियो को देखे और अपने वीडियोस को हमार साथ शेयर करें मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए